दोस्तों, अगर आपके पास अभी फिजिकल aadhar card नहीं है और आपको online Aadhaar card, virtual Aadhaar card download करना है, फिजिकल aadhar card आप जैसे कहीं भी यूज करते हो तो उसी तरीके से आप ऑनलाइन वर्चुअल aadhar card को download करके आप कहीं भी यूज कर सकते हो। और ये वर्चुअल aadhar card पूरी तरीके से ओरिजिनल aadhar card के ही तरह वैलिड होता है। तो इस वीडियो में आपको पूरा कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा कैसे आप online virtual Aadhaar card download कर सकते हो। स्टेप्स काफी ईजी है, वीडियो को आपको पूरे लास्ट तक देखने, अच्छे से समझने और जानने के लिए। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। Aadhar card के इस पोर्टल में आपको आ जाना है। इस पोर्टल का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से सिंपली आपको लिंक के थ्रू इस वाले वेबसाइट पे आ जाना है। उसके बाद आपको लॉगिन पे टैप करना है। फिर आपको यहाँ पे अपना आधार नंबर और जैसा कैप्चा दिया गया है बिल्कुल वही कैप्चा फिल करके आपको लॉगिन विथ ओटीपी वाले ऑप्शन पे टैप करना है। फिर आपके aadhar card से जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा। सिंपली आपको यहाँ पे ओटीपी नंबर फिल करना है। ओटीपी अगर आपको रिसीव नहीं होता है तो यहाँ पे रिसेंड पे करके आप दोबारा से ओटीपी मंगा सकते हो। ओटीपी नंबर फिल करने के बाद आपको लॉगिन वाले ऑप्शन पे टैप करना है। उसके बाद आप आधार के पोर्टल में लॉगिन हो जाओगे। आधार के रिलेटेड आपको यहाँ पे काफ़ी सारा सर्विस मिल जाएगा। जैसे कि अगर आपको पीवीसी aadhar card ऑर्डर करना है तो यहाँ से आप पीवीसी aadhar card के लिए ऑर्डर कर सकते हो। इस पीवीसी aadhar card को ऑर्डर करने के लिए आपको पचास रुपये का चार्जेस देना पड़ेगा। अपने aadhar card का आपको एड्रेस चेंज करना हुआ तो यहाँ से आप एड्रेस भी चेंज कर सकते हो। अपने aadhar card का वर्चुअल आईडी यहाँ से आप जनरेट कर सकते हो। अपने aadhar card का ऑथेंटिकेशन हिस्ट्री आप यहाँ से देख सकते हो। तो यहाँ पर आपको आधार के रिलेटेड काफी सारा सर्विसेज मिल जाता है। अपने आधार को आप यहाँ से भी देख सकते हो, सिंपली आप प्रोफाइल पे टैप करके अपने aadhar card का यहाँ पे आप फ्रंट पेज देख सकते हो। अगर आपको बैक साइड देखना हुआ तो आपको यहाँ पे फ्लिप आधार वाले ऑप्शन पे टैप करना है। इससे आपके aadhar card का जो पिछला वाला हिस्सा होगा जिसमें कि एड्रेस होता है, यहाँ पर आप वो देख सकते हो। तो यहाँ से भी आप अपने aadhar card को देख सकते हो। लेकिन जैसे कि अपना aadhar card आपको पीडीएफ फॉर्मेट में download करना हुआ तो इसके लिए यहाँ पर आपको सेकेंड वाले ऑप्शन में आ जाना है, download आधार वाले। यहाँ पर आपको अपने aadhar card का जो फोटो होगा जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। अगर आपको mask aadhar download करना है तो आपको ये वाले ऑप्शन को चेक करके रखना है, do you want a mask Aadhaar. Simply आपको इसको सेलेक्ट करके रखना है। mask आधार का मतलब कि आपका आधार नंबर पूरा नहीं शो होगा, आपका आधार नंबर कुछ हिस्सा वहां पे ब्लर रहेगा। तो अगर आपको mask aadhar download करना है तो सिंपली आपको इसे सेलेक्ट करके रखना है। उसके बाद आपको इस तरीके से स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आप अपने aadhar card का डिटेल्स देख सकते हो, जैसे कि नाम, date of birth, gender, address. तो सिंपली अपना aadhar card download करने के लिए आपको बॉटम में download वाला ऑप्शन पे टैप करना है। आपका aadhar card सक्सेसफुली download हो जाएगा आपके फोन या फिर कंप्यूटर में। जैसे कि आप यहाँ पर मैसेज देख सकते हो, congratulations your Aadhaar card has been successfully downloaded. PDF format में आपका aadhar card download हो जाएगा।
आपका aadhar card का जो पीडीएफ होगा वो पासवर्ड प्रोटेक्टेड होगा। उस पीडीएफ को ओपन करने के लिए पासवर्ड आपको फिल करना होगा। पासवर्ड आपका नाम और डेट ऑफ बर्थ दोनों मिलाकर बनेगा। जैसे कि आप पासवर्ड का फॉर्मेट देख सकते हो। फॉर एग्जांपल जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो, your name is Anish Y Kumar, your year of birth 1989। तो पासवर्ड कैसे बनेगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, combination of the first four letter of your name, मतलब आपके नाम का स्टार्टिंग का फर्स्ट फोर लेटर और वो भी कैपिटल में। फिर उसके बाद आपका ईयर ऑफ बर्थ, जैसे कि 1989 हुआ या फिर जो भी आपका बर्थ ईयर हुआ वो आपका बर्थ ईयर। तो यहाँ जैसे कि पासवर्ड हो जाता है Anis A N I S, starting से फोर लेटर, फिर जो बर्थ ईयर है 1989। तो यहाँ पर आप जैसे कि पासवर्ड देख सकते हो। सिंपली मैं आपको अपना aadhar card ओपन करके बताता हूँ। तो यहाँ पर जैसे कि मैं अपना पासवर्ड फिल करके ओपन कर लेता हूँ। तो ये मेरा aadhar card है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो पीडीएफ फॉर्मेट में वो डाउनलोड हो चुका है। अब इसे मैं प्रिंट आउट करा के कहीं भी इसे यूज कर सकता हूँ। ऑनलाइन अगर आपको कहीं भी यूज करना हुआ तो यहाँ पर इसको सबसे पहले आपको पासवर्ड हटाना पड़ेगा इस पीडीएफ का। पीडीएफ से पासवर्ड हटाना काफी आसान है, आप ऑनलाइन इसका यूज कर सकते हो। ब्राउजर में आपको पीडीएफ पासवर्ड रिमूवर लिखकर सर्च करना है। फिर जो पहला साइट आएगा आप उस पर सिंपली अपना पीडीएफ फाइल को अपलोड करके पासवर्ड को रिमूव कर सकते हो। सो I hope video में आपको समझ में आ गया हो कि अपना aadhar card online आप कैसे download कर सकते हो। अगर किसी भी तरह का कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन या फिर इंस्टाग्राम में पूछ सकते हो। ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा तो वीडियो को लाइक करें एंड दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करें।